डिलाइट आईएस पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है तो एक बहुती बड़ा डाउड जो आप लोग का लगातार बना रहता है वो है OBC सर्टिफिकेट को लेकर किस तरह का सर्टिफिकेट ये होना चाहिए सेंट्रल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट में किस तरह का डिफरेंस होता है और अपनी जो लिस्ट है OBC की जो लिस्ट है उसमें अपनी कास्ट को कैसे चेक कर सकते हैं इसको लेकर और किस टाइम eso brewery का ये ये सर्टिफिकेट होना चाहिए कौन सी अथोरिटी इसको जारी करती है कब हम इसको बना सकते हैं कितना पैसा इसके लिए लगता है इन सारी चीज़ों को लेकर हम लोग बहुत गहराई से बात करने वाले हैं ठीक है और मुझे लगता है यह एक ना अभी उचित समय है इस चीज के बारे में बातचीत करने का उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि एक तो पूजा खेड़कर का जो मैटर चल रहा है उसके चलते यूपीएसी इन सर्टिफिकेट्स को लेकर काफी ज़यदा आप सीरियस हो चुका है और वो सीरियस होना भी चाहिए दूसरी चीज ये है कि अब इसलिए उचित समय अब इसलिए भी है क्योंकि अगर आप देखेंगे कि जब यूपीएसी का नोटिफिकेशन फरवरी में आता है तब एकदम से इस सर्टिफिकेट को लेकर एकदम भाग दौड जो है वो मत जाती है एकदम परेशान हो जाते हैं बच्चे तो अभी एकदम फ्री माइंड से आप लोग नेक्स्ट येर के लिए अपना सर्टिफिकेट बना सकते हैं तो बहुत अच्छे से इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा आपके जितने डाउट्स हैं UPSC के इस सर्टिफिकेट को लेकर वो सारे डाउट्स में क्लियर करने का प्रयास करूँगा इवन SCST को लेकर भी कुछ-कुछ बाते हम यहाँ पे कर लेंगे या फिर एक अलग से वीडियो EWS और SCST के लिए भी बना देंगे ठीक है तो उन बच्चों को परिशान होने की ज़रत नहीं है एक बार वो भी देख लें कुछ-कुछ आंसस में उनके डाउट्स के भी इसमें दे दूँगा तो जल्दी से पहले हम लोग देखते हैं कि OBC Certificate होता क्या है सबसे पहले आप एक चीज देखिए कि भारत में आरक्षन प्रतान किया गया है आप लोग जानते ही है और इस आरक्षन का लाब जो है वो दो स्तर पर आप ले सकते हो एक तो राज्य के स्तर पर आपको कुछ benefit मिलता है एक केंदर के स्तर पर कुछ benefit मिलता है राज्य के स्तर पर और केंदर के स्तर पर किस तरह के benefits मिलते हैं एक तो चीज यह है कि आपको जो केंदरिये सेवाएं जो है या केंदर की भरतियां होती है उसमें आपको नौकरियों में आरक्षन मिलता है, पदोनिती में आरक्षन मिलता है, इस तरह की चीज़े आप लोग देख सकते हैं, दूसरा आपको benefit ये होता है, कि राजय स्तर पर जो सेवाएं हैं, उसमें जो आरक्षन है नोकरियों में वो मिल सकता है, अटेंप्ट वगार certificate लेना होता है ताकि वो reservation का benefit जो है या फाइदा जो है वो उठा सके सबसे पहली चीज तो यह दूसरा अब इसके अंदर एक होता है अब यह non-crimalier क्या होता है देखो अगर किसी परिवार की सालाना आये जो है आट लाक रुपे से जादा है अगर आप पूछे के किया सर अभी भी यही है latest यह बिल्कुल सभी कहा रहा हूँ मैं आपको 2024 में भी अभी तक यह है हालांकि इसकी demand रखी गई है कि इस income को या इस स सीमा को आप थोड़ा सा बढ़ाने पर सरकार को विचार करना चाहिए, ठीक है, लेकिन अभी के लिए 8 लाक रुपे की सीमा है, अगर आपके परिवार की इंकम 8 लाक से कम है, तो फिर आप जो है, नौन क्रीमी लेर में आएंगे, और अगर आपकी इंकम जो है 8 लाक से जादा है, तो आप लोगों का परिवार जो है क्रीमी लेर की श्रेणी में रखा जाएगा, ठीक है, और नौन क्रीमी वाला ये है, और आपको पता है कि OBC को 27 प्रतीशत का आरक्षन जो है, वो मिलता है, इसका मतलब ये है, कि 100 प्रतीशत अगर सीट है, 100 सीट है, तो उसमें 27 सीट हैं, जो क्रीमी लेर में शामिल किये जाते हैं, देखो, एक तो समिधानिक पज़ पे बैठने वाली व्यक्ति वो क्रीमी लेर में आएंगे, है ना, ग्रूप A के, ग्रूप B के अधिकारी जो हैं, इसमें C, D आपको देखने को नहीं मिल रहा होगा, है ना, PSU वगरा जो उ के अंदर आएंगे, सेना में करनल, या उसके उपर की रैंक का जो अधिकारी होगा, वो भी क्रीमी लेर के तहत रखा गया है, ठीक है, तो ये कुछ लोग ऐसे हैं, जिनका जो है कही ना कहीं पे, इनको बेनेफिट नहीं देखने को मिलेगा OBC में, बाकी जो लोग हैं, वो UPSC करवाता है, असिस्टन कमांडन का एक्जाम UPSC करवाता है, तो इन सब जो एक्जाम होते हैं, उसमें आप OBC का जो है बेनेफिट ले सकते हैं, इवन उपरी I.O.C. में भी आपको छूट देखने को मिलती है, जैसे अकर आप देखेंगे तो UPSC में जनरल के लिए 32 साल क और OBC के लिए 35 साल की age limit है, तो कम से कम तीन साल का जो age relaxation आपको देखने को मिलेगा यहां पर, इवन इसी तरह का मुझे लगता है age relaxation है आपका CAPF के तौर पर भी वहां पर भी आपको benefit देखने को मिलेगा, EPFO में भी देखने को मिलेगा, और उसके अलावा प्रयासों की संख के लिए, दूसरा कट-off के अंकों में क्या number है, अगर आप थोड़ा सा यहां पर clarification मुझसे चाहेंगे, कि सर क्या benefit होता भी है या नहीं होता है, देखो, जनल और OBC जो होते हैं, इनको ब्रिलिम्स में बहुत ज़्यादा difference यहां पर देखने को नहीं मिलता है, एक दो number का रह जाएंगे, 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 अगर आप उस कास से बिलॉंग करते हैं, लेकिन फ्रॉड करके नहीं करना है, अभी हम लोग और ब्रिलिम्स के लिए करेंगे, इंकम को लेकर है, तो आप लोगों को इस सर्टिफिकेट का फाइदा जरूर उठाना चाहिए, अगर आप उस कास से बिलॉंग करते हैं, लेकिन फ्रॉड करके नहीं करना है, अभी हम लोग और भी डाउट्स क्लियर करेंगे, इंकम को लेकर है, क्या चीज़े हैं, अभी चलने दीजिए वीडियो आगे, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, दूसरा, आप देखो कई बच यह आपको एक कास सर्टिविकट बना के देती है, जाती का परमान पत्र बना के देती है, सबसे पहले समझेगा इसको, ठीक है, अब जाती का परमान पत्र यह होता है स्टेट के लिए, राज्य के लिए, राज्य के लिए एक कास सर्टिविकट आपका बनता है, अगर आप यूपी की जो सेवाएं जैसे state, pst वगारा का examination होता है, review officer का examination होता है, इस तरह के examination में अगर आपको benefit चाहिए, तो जाती का एक अलग से प्रमान पतर राज्य बना कर देता है, ठीक है, कहां से बनता वो भी अभी बात करेंगे, बट पहले आप ये समझो, अब ये तो हो गया क की state के लिए आपको फाइदा लेना है, वहीं दूसरा अगर आप देखेंगे, इसी तरह का एक परवाण पतर बनता है, केंदर की सेवाओं के लिए, केंदर ये services के लिए है ना, center government के अंडर जो भी services आती हैं, उनके लिए जो भी भरतियां आती हैं, उनमें फाइदा लेने क के लिए अलग से certificate बनता है, सबसे पहला जवाब आप लों को यहां पे ध्यान रखना है, बहुत सारे डाउट बच्चों के रहते हैं, सर, राज्य का बना है, राज्य का बना है, क्या वही यूपीसी में लगा सकते हैं, तो समझ लो यहां पे, वो नहीं लगा सकते आप, ठ लेकिन यह दोनों ही certificate बनाएंगी राज्य सरकारें, ऐसा है के केंदर सरकार इनको बना के देगी, ऐसा कुछ नहीं है, परफॉर्मा डिफ肉 है, दोनों का अलग है, लेकिन ये जो है बनाएगी राज्य सरकार ही तो राज्य सरकार में भी कौन बना सकता है अभी हम लोग देखेंगे इसको तो सबसे पहले अपनी सूची को आपको करना क्या है अगर आप OBC से बिलोंग करते हैं और आपको ये नहीं पता है कि क्या अच्छा किसका बनेगा सेंटरल सर्टिफिकेट देखो राज्य की जो OBC सूची है वो अलग होती है और केंदर की जो OBC सूची है वो अलग होती है लग बग थोड़ा समानता भी होती है इसके अंदर बढ़ कुछ-कुछ अलग भी रखा जाता है चीजों को है तो राज्य की OBC अगर आपको बनाना है तो आप राज्य की OBC लिष्ट में होने चाहिए तो आपका इनफ है उसके चलते आपका राज्य की सेवा में आप बेनेफिट मिल जाएगा आपको लेकिन केंदर की एक अलग सूची होती है उसके अंदर अगर आपका नाम है आपकी कास्ट नाम है मतलब आपका नाम नहीं आपकी जाती का नाम अगर उस सूची के अंदर है तो फिर आपका केंदर वाला cert certificate नहीं起 सकता है इस चीज को समझिएगा अब आपके दिमाग में आएगा कि सर कहा से मतलब हम चेक कर सकते हैं, कुछ नहीं करना है आपको अगर तो थोड़ा से एफट कर सकते हैं तो खुद कर लीजिए, वरता मैं लिंक दे दूँगा और टेलिग्राम में मैं सारे ये परफॉर्मेंस सेंड करने वाला हूँ, डिलाइट ऐस का तो आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पर जाना है और लिखना है Central OBC List सिर्फ गूगल पर जाना है और जाके वहां पर ये लिखना है जैसे ही आप वहां पर लिखोगे तो आपके सामने जो सबसे पहला लिंक आएगा उस लिंक को ओपन करिएगा ठीक है, लिंक ओपन करने के बाद आप अंदर जाएगे ना तो अंदर स्टेट के नाम लिखे होगे जैसे आप मालो यूपी से हैं, बिहार से हैं बस उस पे जाके क्लिक कर दीजिया जैसे ही आप अपनी स्टेट पे क्लिक करेंगे उसके अंदर बहुत सारी कास्ट की लिस्ट दी होगी, उन लिस्ट में अपनी कास्ट को छांट लीजिए ज्यादा लंबा नहीं होता है, वो बहुत लंबा समय नहीं लगएगा पांतस मिनट का काम है, जैसे ही आप उसके अंदर जाओगे तो आप अपनी कास्ट को फाइंड आउट कर लीजगा, अगर आपकी कास्ट वहां पर मिल रही है, इसका मतला 100% कोई प्राब्लम नहीं है, आप Central OBC लिस्ट जो है या Central OBC सर्टिविकेट का जो सर्टिविकेट है वो आप बना सकते हैं, उसमें कोई भी आपको प्राब्लम नहीं है, दूसरा आपको इसके साथ साथ, अब यह नहीं कि सर्फ लिस्ट में नाम है, तो आपका जो है सर्टिविकेट बन जाएगा, आपको बेनिफिट मिलने लगेंगे, नहीं आपको कुछ अधर क्राइटेरिया भी फॉलो करने होंगे, जैसे आपकी इंकम जो है वो आठ लाक रुपे से, सालाना इंकम आपके माता पिता की जाधा, इससे जाधा नहीं होनी चाहिए, है ना, तो एक चीज तो यह समझ में आ गई, इसी तरह से SCST वाले बच्चे भी कर सकते हैं, वो भी जाके अपनी SCST लिस्ट चेक कर लीजिए, सेंटरल स्तर पर, उसमें अगर स्टेट में जाके, आपका नाम आ रहा है कास्ट का, तो आप बिलकुल निश्चिन्त हो जाए, निश्चित तरीके से आप सर्टिफिकेट बना सकते हैं, कोई भी आपको और BK officers हैं, तो आपको benefit नहीं मिलेगा, आप क्रिमी लेर में आ चुके हैं, बट अगर आप नहीं हैं, मानलो वो government or employees नहीं हैं, और उनकी income जो है, वो कम है, या अब ज़्यादा है, आठ लाग से ज़्यादा है, और इसमें salary और agriculture की income अगर शामिल नहीं की जाती है, उसके other sources से income अगर 8 लाग से ज़्यादा है, तो आप लोग फिर भी क्रीमी लेर में आएंगे, तब भी आपको इसका benefit नहीं मिलेगा, आप देखो बच्चो, इसको लेकर ना, एक Supreme Court में अभी case चल रहा है, मैं आपको matter पूरा समझाओंगा, बट पहले जल्दी से हम कुछ और doubts ले ले लेते हैं, इसको लेकर मैं आपको एकदम clear करूँगा, सर यहां पर देखो, आपके मन में एक doubt आएगा, कि सर यह जो 8 lakh की income है, क्या इसमें हमारी खुद की income भी involved होगी, क्या, जो अगर मानलो कुछ लोग job कर रहे हैं, कुछ काम कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, उमीदवार की income इसमें नहीं आएगी, सिरफ आपके माता-पिता की income जो है, वही include की जाएगी, और चेक किया जाएगा, क्या वो सालाना 8 lakh रुपे से जादा है, या कम है, ठीक है, तो कहीं न कहीं पर इसमें एक चीज़ ध्यान रखेगा, यह पहले का D.O.P.T. का जो notification है, उसके अंदर क्या कहा गया है, कि देखो यहां पर वेतन से होने वाली कुछ नहीं करना है आपको, प्रफॉर्मा मैं आपको दे दूँगा, नहीं भी है ना, तो आपको सबसे पहले किस के साइन होने चाहिए, आपके इस पे तहसीलदार से उपल के अधिकारी के, कुछ बच्चों के certificate last year जो मुझे भेजे थे उन्होंने इस बार जब UPSC का form आय है, है ना, तो इससे नीचे का अधिकारी नहीं होना चाहिए, अगर उसके साइन है, तो फिर आप उनसे दुबारा बात करो कि देखो, भई UPSC में ये मानने नहीं होगा, आप इस certificate को दुबारा हमें बना के दीजिए, ठीक है, जिस पे साइन जो है, वो कम से कम तहसीलदार और उसके उपर के अधिकारियों के होने चाहिए, ठीक है, दूसी चीज ये है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको जाना है अपने तहसीलदार ओफिस में, ठीक है, कैसे बना सकते हैं, उस प्रोसेस को जल्दी से देख लेते हैं, तहसीलदार ओफिस में जाना है, आपके प फोटो होने चाहिए, ठीक है, दो कलर्ड फोटो आप ले लिजिए, छोटी, और दूसरा पासबोर्ट साइज में, और दूसरा अगर आप देखेंगे, तो आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, अधार कार्ड आपके पास होगा, और एवन चाहो तो एक दो आईडी आपको लिंक जो है, उसका भेज दूँगा, इसके नीचे भी लिंक डाल देंगे, लेकिन पर आप लोग टेलिग्राम से ज्यादा अच्छे से सीधा PDF डाउनलोड कर लिजेगा, टेलिग्राम चैनल डिलाइट आइस का जॉइन कर लिजेगा, उसमें बहुत अच्छे अच् आपको बहुत अच्छी तयारी आपकी UPSC Prelims 2025 के लिए होगी, अगर आप चाहते हैं कम से कम इतना effort कर लिजे खुझ से, आप इकी तयारी के लिए बोलना है, दूसरी चीज ये है, income certificate आपको बनाना होगा, और इसके अंदर income आपको कम से कम 8 लाग रुपे से कम रखनी होग तो आप कहरें कि सर अगर जादा है तब भी, देखो भई, थोड़ा बहुत fraud तो हर बच्चा करता ही है, मुझे पता ये चीज, लेकिन अगर आपकी income, मैं चाहता हूँ कि अभी जो case चल रहा है, आप लोग जैनुवन चीज़ों को देखे, अगर सच में 8 लाग से कम है, मेरे साब से ये मोटा मोटा मैं आपको हर तरीके से हर स्टेट में इसी process को follow किया जाता है, आप जाके, अचा कितना पैसा लगता है, कोई fees नहीं है, ठीक है, UPSC या किसी भी संस्ता के लिए आपको certificate बनाना है तो राज्य सरकार की तरफ से कोई fees नहीं ली जाएगी, लेकिन अगले साल के लिए, तो 15-20 दिन में अगर आ रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, बट अगर आपको उस से जल्दी चाहिए, तो आप थोड़ा बहुत उनको दे सकते हैं, तो आपका certificate जल्दी बना देंगे, फिर उसके बाद में देखो, ये बच्चों Central OBC का format ह जो OBC certificate के इंदर सरकार का बनता है, उसका performa है, और ये performa UPSC की website पे दिया हुआ है, ऐसा नहीं है कि किसी state government का performa है, ये कोगी है ही center के लिए, तो आपको पता है कि UPSC कुछ performa जारी करके रखता है, कुछ format जारी करके रखता है, कि अगर आप इस format में बनाएंगे, certificate तभी वो मानने होगा UPSC में, ठीक है, तो आपके मन में आगा क्या सर, इसी को डाउनलोड करके देखो, अगर तो इसको डाउनलोड करके लेके जाते हैं, वहाँ पे तहसीलदार office में, और अगर वो accept करते हैं, कोई problem नहीं है, बट आजकल क्या हो चुका है, बच्चे, digital form में certificate जा परफॉर्मा हो, state भी अगर जारी कर रहा है, तो उसका परफॉर्मा अलग थोड़ी होगा, उनके पास भी तो यही भेजा हुआ है, सरकार का, तो यह सेम परफॉर्मा उनके पास होगा, आप उनको दिखाईए जाके, फिर आप उनसे वो वाला certificate बनवाईए हैं, ताकि जो ह यह OBC के लिए जो बने का certificate वो वाला, और यह income का certificate है, नीचे अगर आप देखेगे, ठीक है, declaration करनी है उनको कि हमारी income actual में है, कितनी family के कितनी income है, ठीक है, तो यह भी मैं आपको पूरा वहाँ पर शेर कर दूँगा, यहां पर अगर देखेंगे, जैसे income certificate अगर आप देख इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अब देखो बच्चो जिस सीज को लेकर मैं बात कर रहा था, ठीक है, डूल इंकम टेस्ट को लेकर क्या कहानी है, देखो अभी ना UPSC ने जब से यह कहानी की है, तो सुप्रीम कोट में हाला कि 2019-20 से भी उससे पहले से ही केस चल रहा है केस क्या चल रहा है कि एक्चुल में आपने अभी जैसे हम लोगों ने पढ़ा, कि वेतन की और क्रिशी की जो भूमी है या आये जो है, क्रिशी आये, इसको छोड़ कर आठ लाक रुपे होना चाहिए, तो सुप्रीम कोट ने पूछा है सरकार से, D.O.P.T. से कि भी क्या है पर बैठे लोगों, वरिष्ट केंद्रिय और राजे सरकार के करमचारियों, सशश्टर बलक के सदस्यों, संपत्ती के मालिकों के बच्चे, कथित और पर सेविल सेवा के OBC कोटा का लाब नहीं उठा सकते हैं, लेकिन इन में कुछ अपवाद है, ध्यान से समझेगा, D.O. ये कह रहा है कि सांसर और विधायकों के बच्चे, सरकारी एदिकारी जिनमें वरिष्ट पदों पर नहीं किया गया है, उनको प्रमोशन नहीं उनका हुआ है, और असिंचित क्रिशी भूमी के जो मालिक है, अन्य सभी लोग इस कोटा के पातर है, जबकि उनकी माता-पिता कि इंकम आठ लाग से जादा नहीं होनी चाहिए, तो UPS, DOPT ये कह रहा है कि ये जो सेगमेंट है, ये वाला सेगमेंट, इसके लिए जो इंकम का है, इसको छूट दी गई है, कि इस इंकम के है, इनका वेतन और आय की इंकम शामिल नहीं होगी, मतलब वेतन और क्रिशी की विफल रहा है सुप्रीम कोट को, तो केंदर सरकार ने जो हलपनाबा भी सुप्रीम कोट में जारी किया, भी भी केस चल रहा है, आपको पता है, सुनवाई हुई तिया से दस दिन पहले, तो केंदर सरकार ने एक बात बोली है सुप्रीम कोट में, कि देखो, जो DOPT कहरी है वो ज्यादा बेटर चीज है, है ना, तो अब एक demand उठाएगे कि ये बई, इसमें तो clarity नहीं है, कि किसके लिए ये income छोड़नी है, और किसके नहीं नहीं छोड़नी है, इससे बेटर आप एक काम करो, आप 8 लाकी सीमा को ही बढ़ा दो, और दोनों के लिए common performa कर दो, है ना, और दोनों, ये क्या है, dual income test, बच्चों को clarity, तो certificate को लेकर नहीं होती, इसमें कहां से clarity होगी, तो कहीं ना कहीं पे, सरकार खुद उलजती दिख रही है, इस matter में, है ना, DOPT clear नहीं कर पा रहा है, इस चीज के लिए, इवन सरकार देखो, यहां पे देखो, केंदर सरकार न नीरा है, कि basically क्या कहानी चल रही है, ठीक है, बच्चे अलग से परिशान है, तो सरकार को इस चीज को लेकर clarity करनी होगी, कि वेतन और क्रिशी की आए, आप किन लोगों की छोड़ना चाह रहे हैं, ठीक है, या इसको कुछ लोगों के लिए आपने इसको छोड़ दिया है, क इसको छोड़ कर बाकी स्रोतों से इंकम जो है, वो 8 लाक रुपे से जादा नहीं होनी चाहिए, कुछ के लिए आपने ये कर दिया है, कुछ के लिए आप ये कहरे हो कि नहीं नहीं, वेतन और क्रिशी को शामिल करते हुए 8 लाक से जादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है, तो म आपकी फैमिली की इंकम आट लाक से जादा है कि नहीं, अगर आट लाक से जादा है तब छोड़िए फिर नौन क्रिमी लेर का बेनफिट आपको नहीं मिलेगा, अगर इंकम आट लाक रुपे से कम है, तब आप नॉर्मल निश्चिन्त हो के जाए और जो प्रकृरिया मैंने लेके जाएंगे साथ में, और साथ में जाती का सर्टिफिकेट लेके जाएंगे राज्ये का, है ना, तीन चीजे तो हो गई, इसके साथ ना, एक आप अप अप्लिकेशन भी लिख लीजी, जिस भी अधिकारी से आपको बनवाना है, जरूरी नहीं है कि वो, मतलब ऐसा हो क स्पेसिफिकली आपको पता हो कि किस अधिकारी के पास आपको जाना होगा, आप कुछ भी लिख दो, आप तहसीलदार लिख दो, या जो है SDM लिख दो, माननी SDM महोदे, है ना, सेवा में करके जैसे हम नॉर्मल हिंदी में अप्लिकेशन लिखते हैं, वैसे लिख दो, और जारी करने के समद्ध में प्राथना पत्तर कुछ इस तरीके से लिख दीजगा, और नीचे फिट लिखेगा, महोदेय जी निवेधन है कि मैं UPSC का एक्जाम देना चाहता हूं या चाहती हूं, और मुझे ये certificate बनवाना है, इस certificate को मुझे जल सजल जारी करने का मतलब मेरे लिए ये किया जाए, क्रिपा की जाए इस तरह से जो भी आप लिखते थे, और नीचे अपना प्राथी का नाम लिख दीजगा, बस इतना ही लिखना है, अब इसको लेकर अलग से मत परिशान हो जाए कि इस तर एप्लिकेशन का प्रफॉर्मा क्या है, क्या नहीं, नॉर्म लेकर जितने भी डाउट्स हैं, वो आपके क्लियर हो गए होगे, कहां से बनेगा तहसीलदार वाला जो परसन है, तहसीलदार या उसके उपर का दिकारी इसके साइन होने चाहिए, कहां जाना होगा, तहसील काराले जाना होगा, अपने जिले के तहसील काराले में आपको ज प्रिलिम्स के पेपर में, तो वो आपके certificate के उपर ही दिया होगा, जो certificate बनके आएगा ना उसके उपर एक number दिया होगा, उसी number को उसमें फिल करना है आपको, ठीक है, दूसी चीज यह है कि किस time period में आपका certificate होना चाहिए, देखो, अगर जैसे अभी हमें 2025 का examination देना है, तो 1 1 April 2024 से लेकर, 31 March 2025 तक है बीच का, एकदम exact date मैंने आपके सामने लिख दी है, इस time period के बीच का आपका certificate, OBC certificate, केंद्रिये certificate होना चाहिए, केंद्रिये list में आपका नाम होना चाहिए, उसके बाद केंद्रिये प्रमाण पत्र जो बनता है राजय सरकारों के द्वारा, वो आप आपके पास income certificate कौन कौन से साल के होने चाहिए, इस से पिछले 3 साल के, है ना, तो जिस साल आप certificate बना रहे हो ना, जैसे मालो 25 में, 24 में बना रहे हो आप है ना, 25 में इस time period में, तो आपके पास जो है पिछले 3 साल का 21, 22, 23, 24 के 3 certificate financial year के आपके पास income certificate होने चाहिए, ठीक है, अगर नहीं भी है कोई दिक्कत नहीं है means के def तक भी आप इसको बना सकते हो लेकिन पिछले तीन साल के आये प्रमान पत्तर आपके पास होने चाहिए अपडेटर ठीक है कि कौन कौन से यहर में आपकी इंकम कितनी रहे और तीनों परमान पत्तर सेम मत बनाना यह नहीं कि सेम इंकम सेम लिखिए एक में भी छे लाख लिखिए दूसरे में भी छे लाख लिखिए तो वह बोलेंगे इतना सेम कैसे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे क कर लेना कि जैसे 1020,000 एक में दिखा दिया 580,000 पे एक में दिखा दिया 6 अगली वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें, बहुत बहुत धन्यवाद